चीन हमारे यहाँ अतिक्रमण करता है, हमें अपने पेट्रोलिंग पॉइंट से पीछे ढकेलता है और किसके सौजन्य से कर रहा है? MODI जी के उस झूठे वक्तव्य के सौजन्य से जो उन्होंने बिना पलक झपकाए पूरे देश के सामने बोला था। बना, चीन से सबसे ज्यादा इंपोर्ट हो रहा है, लगातार चीन पर हमारी निर्भरता को बढ़ाने का काम MODI जी ने किया है। लोगों की आँख में धूल डाली कि हम ऐप को बैन कर रहे हैं। MODI जी वो लाल आँखें आप कब खोलेंगे? या चीनी प्रेम में आप वो लाल आँखें भी भूल गए हैं और आपकी छप्पन इंच की तथाकथित छाती भी कुंद हो गई है। असलियत सिर्फ ये है, चीनी प्रेम आपको छोड़ना पड़ेगा और राष्ट्र प्रेम और राष्ट्र हित में काम करना पड़ेगा, क्योंकि चीन समझ चुका है कि यह सरकार सिर्फ प्रचार के लिए काम करती है। डिसएंगेजमेंट को लेकर काफी शोर मचाया जा रहा है, सरकार भी शोर मचा रही है और कुछ चरण चुंबक भी शोर मचा रहे हैं, लेकिन सच्चाई बड़ी भयावह है। और सच्चाई यह है कि यह डिसएंगेजमेंट नहीं है, यह कॉम्प्रोमाइज सरकार के द्वारा किया जा रहा है, क्योंकि मेरी समझ से परे है और हम सब की समझ से परे है कि यह कैसा समझौता है जहाँ पर हम अपने ही पेट्रोलिंग के अधिकार को त्याग रहे हैं। हम अभी तक पेट्रोलिंग पॉइंट पंद्रह तक पेट्रोलिंग करते थे, उसको त्याग कर अब वहाँ पर बफर जोन बन जाएगी। ये कैसा समझौता है, ये कैसा राष्ट्रहित है, ये हमारी समझ से परे है। पर दिक्कत की बात यह है कि ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। बार-बार डिसएंगेजमेंट के नाम पर हमारे पेट्रोलिंग क्षेत्र बफर जोन में आ जाते हैं और हम अपनी पेट्रोलिंग का अधिकार छोड़ रहे हैं। और ये अप्रैल 2020 के पूर्व की यथावत स्थिति नहीं है, जिसको स्टेटस को एंटे कहा जाता है, अप्रैल 2020 का, वो ये नहीं है। और याद रखिए, इसी स्टेटस को एंटे के लिए हमारे 20 सैनिकों ने सुप्रीम सैक्रिफाइस, शहादत दी थी। ये कौन सी यथावत स्थिति है, ये हम जानना चाहते हैं, क्योंकि बार-बार अपने पेट्रोलिंग पॉइंट्स के अधिकार को छोड़कर उनको बफर जोन में डाल देने से लद्दाख में करीब 1000 किलोमीटर वर्ग से अधिक के क्षेत्र पर हम अपना नियंत्रण खो चुके हैं। और ये सिर्फ और सिर्फ MODI जी की फर्जी छवि को उभारने के लिए, उसको बचाने के लिए हो रहा है। क्या इसमें कोई इत्तेफाक है कि ये जो लेटेस्ट डिसएंगेजमेंट है, जो sixteenth round corps commander talks के बाद और उसके तिरपन दिन बाद एक स्टेटमेंट के जरिए आया है, क्या ये इत्तेफाक है कि ये डिसएंगेजमेंट जो है ये एससीओ की उस मीटिंग से महज दो दिन पहले हो रहा है, जब MODI जी और शी जिनपिंग एक बार फिर गलबहियाँ करेंगे उज्बेकिस्तान में एससीओ की समिट में मिलेंगे वहाँ पर? क्या ये इत्तेफाक है? क्या फिर से झूठी छवि को बचाने के लिए राष्ट्रहित को ताक पे रखा जा रहा है?
यह बात सच है कि आज विदेश नीति पूरी तरह से सस्ती लोकप्रियता का शिकार है। आज विदेश नीति राष्ट्रहित के लिए नहीं, पर सस्ती लोकप्रियता झूठी वाहवाही के लिए हो रही है। MODI जी अपने महिमा मंडन में, अपने झूठी वाहवाही में इस तरह मशगूल हैं कि उनको शायद भूभागीय अखंडता और राष्ट्रहित के साथ समझौता करने में भी परहेज नहीं है। पर उनकी ये जो कमजोरी है ना, झूठा महिमा मंडन, झूठी छवि, झूठा फर्जीवाड़ा, इसको चीन अच्छी तरह से समझ गया है, क्योंकि इसी के चलते वो रणनीति बना रहा है। पहले वो अतिक्रमण करता है, उसके बाद अतिक्रमण करके वो उस हिस्से को बफर जोन बना देता है जहां पर हम पेट्रोलिंग कर रहे थे। हम पॉइंट ए तक पेट्रोलिंग कर रहे हैं, अब वो पॉइंट ए बफर जोन में आ गया, हमारा वहां पे जाना छूट गया और यहां पे वाहवाही बटोरी जा रही है, वाह MODI जी वाह। इस कमजोरी को समझने के बाद ही चीन ये धृष्टता कर रहा है। और ऐसा करते वक्त चीन का सबसे बड़ा हथियार वो है जो प्रधानमंत्री MODI ने जून 2020 में बोला था। चीन बार-बार कहता है, आप ही के प्रधानमंत्री ने तो कहा था कि कोई घुसा हुआ नहीं है। तो सोचिए, चीन हमारे यहां अतिक्रमण करता है, हमें अपने पेट्रोलिंग पॉइंट से पीछे ढकेलता है और किसके सौजन्य से कर रहा है? MODI जी के उस झूठे वक्तव्य के सौजन्य से जो उन्होंने बिना पलक झपकाए पूरे देश के सामने बोला था। तो एक बात तो साफ है, प्रधानमंत्री MODI और चीन का पीएलए एक ही भाषा बोल रहा है। अब इसके बारे में MODI जी, उनके चरण चुंबक क्या कहेंगे यह भी देखना है। ऐसा करते वक्त प्रधानमंत्री MODI को सस्ती लोकप्रियता याद रहती है, राजनीति याद रहती है, लेकिन क्या उनको सेना का मनोबल कमजोर करते वक्त रत्ती भर भी दर्द नहीं होता है? यह सेना का शौर्य और पराक्रम था कि हमने ब्लैक टॉप पे कब्जा किया, आपने सेना को वहां से पीछे हटा दिया। यह सेना का पराक्रम और शौर्य था कि हमने गलवान और पैंगोंग झील पे पेट्रोलिंग करते थे, आपने उन पेट्रोलिंग पॉइंट से उनको पीछे कर दिया है। जहां पर हम गश्त करते थे अब वो बफर जोन बन गया है। जहां तक हम गश्त करते थे वो हमारा हक था, हमारी जमीन थी, अब वो बफर जोन में आ गई है। और एक बहुत बड़ा ज्वलंत सवाल यह है कि आपने गलवान में जो किया, आपने हॉट स्प्रिंग्स में जो किया, आपने पैंगोंग झील में जो किया, अब डेपसांग और डेमचोक के बारे में बहुत चिंता लोग जाहिर कर रहे हैं, क्योंकि डेपसांग का जो वाई जंक्शन है वहीं से हमारे हथियारों की, हमारे सशस्त्र बलों की, हमारी सेना की आपूर्ति का वो रास्ता है और वहां पर चीन घुसपैठ करके उस वाई जंक्शन पे बैठा है। उसको कैसे ढकेला जाएगा, यह आज बहुत बड़ा सवाल है और यह बहुत रणनैतिक जगह है हमारे लिए, जिसके बारे में सुई पटक सन्नाटा है MODI सरकार में।
क्योंकि यह साफ है कि इस पूरे माया जाल को रचने के लिए लोगों की आँख में धूल खूब झोंकी गई। क्या बोला गया? हम चीनी ऐप बैन कर रहे हैं। बहुत बढ़िया, आपने चीनी ऐप बैन करी। 31 महीने से हमारे सीमा पर संकट है, हमारे 20 जवानों की शहादत हुई है। 31 महीने से सेना हमारे राष्ट्र की सुरक्षा कर रही है वहाँ पर, और 31 महीने में MODI सरकार ने चीन पर हमारा जो निर्भरता है वो बढ़ाई है। चीन हमारा ट्रेडिंग पार्टनर सबसे बड़ा बना, चीन से सबसे ज्यादा इंपोर्ट हो रहा है। लगातार चीन पर हमारी निर्भरता को बढ़ाने का काम MODI जी ने किया है। लोगों की आँख में धूल डाली कि हम ऐप को बैन कर रहे हैं। तो हमारे चार ही सवाल हैं और ये सवाल बड़े ज्वलंत हैं और ये सवाल आज देश, जानकार, रक्षा विशेषज्ञ, पूर्व रक्षा के सेना के अधिकारी लगातार पूछ रहे हैं कि आखिर अप्रैल 2020 की पहले की यथावत स्थिति, स्टेटस को एंटे, जिसका आपने वादा किया था मेंटेन करने का, उसको मेंटेन क्यों नहीं किया जा रहा है? क्यों नहीं हमारे जहाँ पर सैनिक सेना गश्त करती थी वहाँ पर आज गश्त कर पा रही है? हमारा सवाल है कि क्या भारतीय सेना पेट्रोलिंग पॉइंट 14 गलवान घाटी में, पेट्रोलिंग पॉइंट 15 हॉट स्प्रिंग्स में, पेट्रोलिंग पॉइंट 17 गोगरा में आज गश्त कर सकती है? क्योंकि अप्रैल 2020 के पहले हम यहाँ पर गश्त कर रहे थे। डेप्सोंग और डेमचोक को लेकर सरकार की क्या नीति है, आज यह भी पूछना जरूरी है। आज यह भी पूछना जरूरी है कि अरुणाचल में चीन एक गाँव बसा देता है, हमारे नागरिकों का अपहरण कर लेता है, अतिक्रमण करता है, सरकार का मौन क्यों है? MODI जी वो लाल आँखें आप कब खोलेंगे? या चीनी प्रेम में आप वो लाल आँखें भी भूल गए हैं और आपकी छप्पन इंच की तथाकथित छाती भी कुंद हो गई है? असलियत सिर्फ ये है, चीनी प्रेम आपको छोड़ना पड़ेगा और राष्ट्र प्रेम और राष्ट्रहित में काम करना पड़ेगा, क्योंकि चीन समझ चुका है कि यह सरकार सिर्फ प्रचार के लिए काम करती है। अगर ऐसा ना होता तो डोकलाम में फ्रिक्शन पॉइंट से चीन पीछे हुआ, पर सारे प्लाटो पर चीन ने फोर्टिफिकेशन किया, वहाँ पे अतिक्रमण किया, आज भी मौजूद है। तो प्रधानमंत्री MODI की झूठे महिमा मंडन और फर्जीवाड़े के चलते जो देश को झेलना पड़ रहा है, जो हमारी सेना के मनोबल को कमजोर करने का काम हो रहा है, उसके बारे में सवाल जरूर पूछे जाएँगे। आखिर कैसे 1000 किलोमीटर वर्ग की जमीन चीन के कब्जे में आ गई? आखिर कैसे पेट्रोलिंग पॉइंट जहाँ पर हम गश्त करते थे हम उससे पीछे हो गए? आखिर क्यों हमारा हिस्सा बफर जोन बन जाता है? चीन को क्यों लगता है कि MODI जी मान जाएँगे?
और अंततोगत्वा सिर्फ एक ही सवाल जो पूरा देश पूछ रहा है, क्या बहुत देर हुई है? क्या MODI जी अब बोलेंगे कि मैंने तब गलत कहा था और लोग घुसे हुए हैं और आज भी घुसे हुए हैं और उनको ढकेलना है और यही राष्ट्रहित है?
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।